आज हम बनाने जा रहे हैं घी से भरपूर रसदार papita ka halwa. दिखने में जितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है ना, खाने में कहीं ज़्यादा स्वादिष्ट होगा। तो देर किस बात की, चलिए papita ka halwa बनाना शुरू करते हैं। papita ka halwa बनाने के लिए हम यहाँ पे लेंगे तरोताज़ा पपीता, जो हमारे खुद के पेड़ का है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं दूध भी निकल रहा है पपीता से, क्योंकि इसमें हल्का सा कट लग गया था। तो चलिए papita ka halwa बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए सबसे पहले तो इसके छिलके को छीलकर हटा लेंगे। तो आप कुछ इस तरह से छील सकते हैं। अगर आपके पास छिलका हटाने वाला वो इंस्ट्रूमेंट हो तो उससे आप हटा सकते हैं, नहीं है तो फिर आप चाकू की मदद से हटा सकते हैं। उससे भी जो है आसानी से इसके ऊपर का छिलका हट जाएगा। छिलका को हमने हटा लिया है, इसे अच्छे से हम पहले धो लेंगे और छिलका को हम फेंक देंगे। पपीता को हमने धो लिया है, अब चलिए इसे कट कर लेते हैं। यहाँ पे हमने चार टुकड़ों में कट कर लिया पपीता को। अब चलिए इसे जो है घस लेते हैं। तो ये कुछ इस तरह का चिप्स मेकर हम लेंगे और इसमें ये घसने का भी छेद है, तो चलिए इसी से हम घस लेंगे। यहाँ पे हमने पपीता को अच्छे से घस लिया है और इसमें से पानी निचोड़ के हटाना होगा, क्योंकि पानी ढेर सारा है। पानी नहीं हटाएंगे तो फिर हमारा हलवा बनाने में पाँच घंटे लग जाएंगे। तो इसलिए जो है पानी हटाना ज़रूरी है। खूब सारा पानी इसमें होता है तो इसे निचोड़ के हम हटा लेंगे। चलिए पानी हटा लेते हैं हम पपीता से। यहाँ पे हमने पानी को हटा लिया है और ये कुछ इस तरह का बॉल शेप में आ गया है। अब चलिए अगले प्रोसेस में चलते हैं। तो उसके लिए कढ़ाई चूल्हे पे हम चढ़ा देंगे। कढ़ाई को हमने चढ़ा दिया है, इसे गर्म कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे घी। तो यहाँ पे घी हम यूज करने जा रहे हैं। ये हमारी घर की बनी हुई घी है, शुद्ध घी है। तो खूब सारा घी का हम इस्तेमाल करेंगे। इसमें लगभग सात चम्मच घी हम डालेंगे, क्योंकि घी की क्वांटिटी अच्छी होनी चाहिए, तभी हमारा papita ka halwa ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो घी को हमने डाल लिया है। चलिए गर्म कर लेते हैं। घी गर्म हो चुकी है और हमने कढ़ाई में भी घी को फैला लिया है। अब चलिए इसमें हम डालते हैं सौंफ। ये एक छोटा चम्मच सौंफ हम डालेंगे, इसको चटका लेंगे। इससे हलवा बहुत टेस्टी बनता है, तो इसका यूज करना ना भूलें। सौंफ हमारी चटक चुकी है। अब चलिए हमारा ग्रेट किया हुआ पपीता को इसमें हम डाल देते हैं। तो इसे चलिए फैला के हम इसमें डाल देते हैं। सारे को हमने यहाँ पे डाल दिया है। अब चलिए इसकी भुनाई की प्रोसेस में हम जाएंगे। तो चलिए भुनना हम शुरू करते हैं। पहले इसे घी में चारों तरफ से मिला देते हैं। स्पैचुला लेते हैं। आप चाहे तो नॉर्मल कढ़ाई में भी बना सकते हैं, हम यहाँ पे नॉन स्टिक कढ़ाई का यूज कर रहे हैं। तो यहाँ पे इसे हम भून लेंगे। अभी ये हमारा ट्वेंटी परसेंट ही कुक हुआ है।
इसे हम जो है लगभग 80 परसेंट तक कुक करेंगे। तो ये हमारा बहुत ज़्यादा कुक हो गया है। आ, ये 70 परसेंट के आसपास कुक हो गया है हमारा। इसे काफ़ी ज़्यादा भुनाई करना है। अब चलिए इसमें हम डालते हैं दूध। दूध के बिना हलवा का टेस्ट अधूरा रहता है। दूध डालने का भी एक टेक्निक होता है। थोड़ा थोड़ा करके दूध डालेंगे, एक बार में सारी दूध नहीं डालेंगे, नहीं तो हलवा नहीं पनीर बन जाएगा। ये चीज़ का आप ध्यान रखें। तो इसलिए जो है दूध कुछ इस तरह से थोड़ा थोड़ा आपको गिराते जाना है और डालना है। जब तक कि दूध और हलवा एक दूसरे में सेट ना हो जाए तब तक जो है आपको इसी तरह से प्रोसेस में जाना है। और ध्यान रहे गैस का फ्लेम जो है वो मीडियम रहना चाहिए। तो मीडियम फ्लेम पे जो है हम इस हलवे को बनाएंगे, नहीं तो हलवा जो है वो नीचे से जल जाएगा। जलना बिल्कुल भी नहीं चाहिए, नहीं तो टेस्ट ख़राब आ जाएगा। यहाँ पे हमने दूध सारी इसमें डाल दिया है और जितना papita ka halwa कढ़ाई में बचा है उतना ही हमने दूध डाला है। थोड़ा सा और दूध इस पे हम डाल देते हैं और इसे जो है खूब देर तक पकाएंगे। कम से कम इसे पकाने में 20 मिनट का टाइम लगा है हमें। और हमारा जो ये हलवा है वो दूध को सोख लिया है कुछ इस तरह से। ये जो हलवा है बिल्कुल खोआ जैसा आपको लगेगा। अब चलिए लास्ट में हम चीनी डालते हैं। चीनी को हमने इसमें डाल दिया है। आप इसमें इलायची भी यूज कर सकते हैं और केसर भी यूज कर सकते हैं। तो इलायची को हमने नहीं यूज किया है क्योंकि ख़त्म था, तो सिंपल हमने घी में ही हलवा बनाया है दूध और चीनी के साथ। ऐसे भी काफ़ी टेस्टी लगेगा। यहाँ पे चीनी की क्वांटिटी की बात करें तो चीनी हमने 200 ग्राम डाला है, 200 से 220 ग्राम डाला है चीनी। आपको जितना मीठा पसंद है उतना ही चीनी डालिएगा। फाइनली हमारा papita ka halwa बनके रेडी हो चुका है। वो कैसे, आप ये देख सकते हैं, कलर चेंज हो गया है और घी भी छोड़ दिया है। चलिए इसे अब हम सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक प्लेट में हमने पपीता के हलवा को सर्व कर लिया है। आप इसमें ग्रीन फूड कलर भी मिला सकते हैं, लेकिन वो हेल्थ के लिए ठीक नहीं होता है, इसलिए हमने नहीं मिलाया है। सिंपल papita ka halwa रखा है। कैसी लगी आपको हमारी पपीता के हलवा की रेसिपी, कमेंट करके बताना ना भूलिएगा। वीडियो को नीचे और लाइक और शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए ताकि हम आगे वीडियो को कंटिन्यू बना सकें।